सहारनपूर जनपत में डेंगु के 45 मरीज आए सामने स्वास्तविभाग अलर्ट सीयमों ने दी जानकारी आपको बता दें जनपत में डेंगु के 45 मरीज सामने आये हैं लगातार जनपत में बुखार के मरीज बढ़ते जा रहे हैं अस्पताल में 300-400 मरीज बुखार से पीडित पहुँच रहे हैं जिसमें अब तक 45 मरीज डैंगू के भी मिले हैं जिसको लेकर स्वास्त विभाग पूरी तरह से अलर्ट है और संचारी रोगों से बचाव हेतू जन्पत में अवियान भी चलाया जा रहा है इस संबंद में CMO रॉक्टर संचीब मांगलिक ने पत्रकारों को जानकारी दी प्रती वाइस जो है ये जुलाई अगर सितंबर और अक्टूबर ये महिने हैं जिनके अंदर की संचारी रोग फैलते हैं और ये हर साली देखने को मिलता है कि इसमें वाइरल फीवर डैंगू है चिकन दुनिया है इस तरह के बुखार का काफी प्रकॉप रहता है और इस बार भी हमेरे अभी तक करीग 45 केसे जो हैं डैंगू के वो कनफर्म हो चुके हैं हमारे अलाईजर चैस्टिंग में तो कोई बहुत ज़्यादा इस बार नहीं है और नहीं कोई इस तरह का थी लोग आ रहे हैं कि प्लेटलेट्स उनके कम हो रहे हैं प्लेटलेट्स आप जंबो पैक इशू करा दीजे या प्लेटलेट्स के लिए लोग परिशान नहीं है इसका मतलब भी बहुत जादा एक प्रकॉप नहीं है और ओपीडी में भी जिलास पताल में करीब तीन सो चार सो केस आ रहा है परड़े फीवर के लेकिन इसके अंदर डेंगू हो या मलेगया नहीं है वे बारेल फीवर है जनक पसाहरनपूर के अलग अलग ब्लॉक्स के मरीज है और यह इनका ट्रीटमेंट वहीं करते हैं हम लोग इनके आस पास के तसगर दोनों तरफ के लेके उनके अंदर एंटी लारवा ट्रीटमेंट है फॉगिंग है और पारेथरम इस परेह है जितने भी हमारी एक्टिव देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर